लोकसभा चुनाव में राजस्थान की हॉट सीटों में से एक, या यूँ कहें कि बहुत ही प्रीसियस सीट बन चुकी है, वो है चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट। इस सीट पर लगातार तीसरी बार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष CP joshi चुनाव मैदान में हैं और यह सीट इसलिए भी चर्चाओं में रही है क्योंकि इसका इतिहास कभी जनसंघ से तो कभी भाजपा के दरमियान रहा है। हालाँकि परंपराएँ टूटी हैं और इस भाजपाई गढ़ पर कांग्रेस ने भी एक दौर में कब्जा किया, लेकिन फिर से अब भाजपा यहाँ परचम लहरा रही है। पिछले दो चुनावों के बारे में सब जानते हैं। CP joshi ने यहाँ से 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में अप्रत्याशित जीत दर्ज की थी, लेकिन इस बार के चुनाव में CP joshi के सामने बड़ी चुनौतियाँ सामने खड़ी हैं। नमस्कार, मैं हूँ विजय वर्मा। राजपूताना के शौर्य और पराक्रम का महादुर्ग है चित्तौड़गढ़ और इस लोकसभा सीट का राजनीतिक इतिहास भी काफी दिलचस्प रहा है। चलिए बात करते हैं। अभी 2014 के लोकसभा चुनाव में BJP के CP joshi ने कांग्रेस की गिरजा व्यास को तीन लाख सोलह हजार आठ सौ सत्तावन मतों से हराया था। हालाँकि उस वक्त पूरे देश में मोदी की लहर थी, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा के CP joshi ने कांग्रेस के उम्मीदवार गोपाल सिंह इड़वा को पांच लाख छिहत्तर हजार दो सौ सैंतालीस मतों से परास्त किया था। चित्तौड़गढ़ संसदीय इतिहास की यह सबसे बड़ी जीत दर्ज हुई थी। अब चुनावी बिगुल के साथ ही एक बार फिर से CP joshi पूरे प्रदेश में सीएम भजनलाल के साथ दौरों में जुट गए हैं। मिशन 25 का टास्क जो पूरा करना है, यानी राजस्थान में भाजपा की हैट्रिक लगानी है। लेकिन क्या इस बार राह उतनी आसान है? चलिए, यह अलग इशू है। आज सिर्फ हम चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट की बात करेंगे जो भाजपा का गढ़ मानी जाती है और भाजपा के दिग्गज नेता CP joshi यहां से मौजूदा सांसद भी हैं। तो भले ही CP joshi ने चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट पर चुनावी जीत का इतिहास रच दिया हो, लेकिन इस बार जीत की राह में कई सारे रोड़े हैं। सबसे बड़े रोड़े तो विधायक चंद्रभान आक्या माने जा रहे हैं। दो बार के विधायक रहे आक्या को बीजेपी ने पिछले विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं दिया था। आक्या बागी हो गए और निर्दलीय चुनाव मैदान में कूद पड़े। नरपत सिंह राजवी को हराया, अट्ठानवे हजार से ज्यादा वोट लिए और वे अभी लोकसभा चुनाव के दौरान भी कह रहे थे कि उनके समर्थक कहेंगे तो चुनाव लड़ लेंगे। इससे डरे हुए, घबराए हुए बीजेपी नेताओं ने उनसे वार्ता की। भजनलाल शर्मा ने खुद ने सुलह कराई, लेकिन CP joshi के खिलाफ उनके मन में क्या चल रहा है अभी कहा नहीं जा सकता। मतलब भितरघात का खतरा हो सकता है CP joshi को यहां से। इसकी वजह चंद्रभान आक्या का टिकट कटते ही वहां चित्तौड़गढ़ में बड़ा जोरदार विरोध हुआ। उस वक्त CP joshi के पुतले भी जलाए गए। इसके अलावा कांग्रेस ने पूर्व सांसद और पूर्व मंत्री उदयलाल आंजना को इस बार यहां से टिकट दे दिया है। भारत आदिवासी पार्टी भी यहां इस बार बड़ी चुनौती है। मांगीलाल ननामा इस पार्टी से आते हैं। इस बार चित्तौड़गढ़ लोकसभा चुनाव पर मुकाबला बड़ा दिलचस्प और कांटे का रहेगा। दिलचस्प समीकरण होंगे। मुकाबला त्रिकोणीय होने के साथ बीजेपी के लिए भितरघात का खतरा यहां सता रहा है। राजस्थान की चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट अनारक्षित है, मतलब कि सामान्य वर्ग की सीट है, यहां कोई भी चुनाव लड़ सकता है। भाजपा सरकार में विदेश मंत्री जसवंत सिंह भी यहीं से जीते थे। विधानसभा नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया, नरपत सिंह राजवी, पूर्व उदयपुर राजघराने के महेंद्र सिंह मेवाड़ और पूर्व केंद्रीय मंत्री गिरजा व्यास यहां से चुनाव लड़ चुके हैं। CP joshi भी दो बार चुनाव लड़े, दोनों बार सांसद बने, अच्छा रिकॉर्ड बनाया। 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो गोपाल सिंह इडवा को CP joshi ने बड़ी शिकस्त दी थी। CP joshi को इडवा के मुकाबले 40% मत ज्यादा मिले थे, इसलिए लंबे अरसे से चित्तौड़गढ़ को भाजपा का गढ़ माना जा रहा है। यहां से भाजपा जीतती आई है। आजादी के बाद जब पहला लोकसभा चुनाव हुआ तब जनसंघ को 3 सीटें पूरी देश में मिली थी, उनमें एक सीट चित्तौड़गढ़ से थी। यह बहुत बड़ी बात है। वहीं जनसंघ आज भाजपा बन गया है, लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन, बासठ और छियासठ में कांग्रेस को जीत मिली। उसके बाद समीकरण बदले। 1971 में जनसंघ ने एक बार फिर वापसी की, कांग्रेस का 3 बार का रिकॉर्ड तोड़ा। लेकिन इमरजेंसी के चलते 1977 में इंदिरा गांधी ने सत्ता खो दी और इन सब के बाद जनता पार्टी बड़ा विपक्षी दल बनकर उभरी कांग्रेस के सामने, केंद्र में काबिज हुई। चित्तौड़ में भी दर्ज की जनता पार्टी ने बड़ी जीत। उनका पहला सांसद यहीं से बना। उन्नीस सौ उन्यासी, इक्यानवे और छियानवे में बीजेपी ने जीत दर्ज की। उन्नीस सौ अट्ठानवे में गढ़ टूटा, कांग्रेस ने फिर जीत दर्ज की, लेकिन पिछले 5 लोकसभा चुनाव में एक बार ही 2009 के चुनाव में कांग्रेस को जीत मिली थी। 2009 में कांग्रेस से गिरजा व्यास जीती थी। अब कांग्रेस एक बार फिर इस सीट पर अपनी वापसी का इंतजार कर रही है, बेसब्री से कर रही है। मुकाबला त्रिकोणीय हो चुका है और खास तौर से बीजेपी के साथ ही प्रदेश अध्यक्ष CP joshi की साख, प्रतिष्ठा इससे जुड़ी हुई है। देखते हैं इस बार बिगड़े समीकरणों को CP joshi चित्तौड़ में कैसे साधते हैं। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।